Hello friends and welcome back to our channel Smart Traders Club. और दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इस चैनल के माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से हम nifty 50 और bank Nifty का डेली एनालिसिस करते हैं। ये एनालिसिस करने के लिए हम यूज करते हैं Technical Analysis का और साथ में रीड करते हैं Option Chain को। दोस्तों, ये एनालिसिस करने के साथ में ही नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में nifty 50 और Bank Nifty में जो Levels पॉसिबल होते हैं, हम उन Levels के बारे में डिस्कस करते हैं, उन्हें नोट डाउन करते हैं, ताकि नेक्स्ट डे जब भी आप nifty 50 या Bank Nifty में कोई पोजीशन बनाएं तो इन Levels को ध्यान में रखते हुए अपनी स्ट्रेटजी को डिजाइन कर सके। साथ में हम डिस्कस करते हैं हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में and logic behind that trade too. दोस्तों, हमारी कोशिश होती है कि ये वीडियो आप तक रोज रात को 9 बजे या 9 बजे के पहले पहुंच जाए। साथ में इस चैनल पर आपको Technical Analysis और ट्रेडिंग टेक्निक से रिलेटेड वीडियोस भी रेगुलरली देखने को मिलते रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ऑप्शंस के अंदर, डेरिवेटिव्स के अंदर ट्रेड करते हैं तो Option Chain को किस तरह से इफेक्टिवली रीड करना चाहिए, कौन से स्ट्राइक के ऊपर में बायर एक्टिव है, सेलर्स एक्टिव है, या कौन से स्ट्राइक पे काम करने की वजह से आपको मैक्सिमम बेनिफिट हो सकता है। इसी के साथ में टेक्निकल पैटर्न्स को किस तरह से डेरिवेटिव्स के साथ में मिक्स करके ट्रेड करें, इन सब सब्जेक्ट को कवर करते हुए वीडियोस आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से नई नई चीज़ों को सीखते रहने के लिए और अपने आप को अपडेट रखने के लिए हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। इसी के साथ अगर आप हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं, उसकी मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे सिल्वर, गोल्ड एंड प्लैटिनम ये तीन मेंबरशिप हम ऑफर करते हैं। इनके सब गोल्ड आपको Nifty और Bank Nifty के जो डेली के फ्यूचर्स के लेबल होते हैं हम आपके साथ में वो शेयर करते हैं। और अगर आप प्लेटिनम मेंबरशिप के लिए जाते हैं तो आपसे लाइव मार्केट के अंदर में जो मैं ट्रेड इनिशिएट करता हूँ उस ट्रेड के बारे में इंफॉर्मेशन भी शेयर करता हूँ। सो दोस्तों, शुरू करते हैं हम हमारा आज का वीडियो जो है nifty 50, Bank Nifty और हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में। सो फ्रेंड, शुरू करेंगे इंडिया विक्स के साथ में। ट्रेडिंग अराउंड 19.71, लगभग 20 के नीचे, ठीक है, कंफर्टेबल जोन में है, 20 के नीचे है, बढ़िया चीज़ है। लेकिन एक चीज़ देखने में आ रहा है, जब भी इंडिया विक्स का कूल डाउन होने की कोशिश कर रहा है, किसी न किसी न्यूज़ के चलते हुए इंडिया विक्स में हमें रिकवरी देखने को मिल रही है। रिकवरी की वजह से मार्केट में पैनिक बढ़ता है, we know it very well. भले आज के दिन में हमें Nifty और Bank Nifty ग्रीन में क्लोज होते हुए आए हैं, पॉइंट वाइज 86 पॉइंट्स का एंड 124 पॉइंट्स का गेन देखने को मिल रहा है Nifty and Bank Nifty के अंदर में। लेकिन क्या ये रियल में जो गेन है, जो ये पॉइंट्स हमें देखने को मिल रहे हैं, रियल में ये कितने स्ट्रांग बोल सकते हैं या कितना इफेक्टिव है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, बात करेंगे चार्ट के ऊपर में। देख लेते हैं आज के दिन में हमने क्या पोजीशन बनाया था मार्केट के अंदर। सो दोस्तों, आज मॉर्निंग के अंदर में जो पोजीशन बनाया था 5 अक्टूबर का, Nifty के अंदर बाय किया था, Bank Nifty स्पेशली अवॉइड किया था। रीजन क्या था अवॉइड करने के पीछे? सुप्रीम कोर्ट का जो वर्डिक्ट आना था।
टल गया वर्डिक्ट अब एक हफ्ते के लिए, तो डेफिनेटली अब एक हफ्ते बाद फिर से ऐसा पोजीशन बनते हुए नजर आएगा, तो फिर से उसे वोलाटाइल सेशन से बचने के लिए निकलने की कोशिश करेंगे। सो 11,550 सी बाय किया था, लगभग 82, 81.25 के आसपास में बाय किया गया था एंड 95, 96 के आसपास में इसे स्क्वायर ऑफ किया। कुछ लोगों ने 99 पे भी प्रॉफिट बुक किया। सो टोटल यहाँ पे लगभग लगभग 17% का रिटर्न मॉर्निंग के ट्रेड से निकलता हुआ दिखा। ये हमने शेयर किया था हमारे प्लैटिनम मेंबर्स के साथ में। सो आप अगर हमारे प्लैटिनम मेंबर्स हैं तो आपको ये मैसेजेस यूट्यूब पे के, या माफ़ करिएगा यूट्यूब के थ्रू, और दूसरा आपको ये मैसेज हमारे व्हाट्सअप पे मिल रहे होंगे। अगर व्हाट्सअप पे नहीं मिल रहे हैं तो आप eight two nine one eight zero two nine two six पे व्हाट्सअप करके वहाँ पे हेल्प ले सकते हैं। सो दोस्तों शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। ऑप्शंस एक बार देख लेते हैं nifty 50 और bank Nifty कि किस तरह से ये आने वाले वीक के अंदर में काम करते हुए हुए नजर आ सकते हैं हमें। Nifty गैप अप ओपनिंग हुई है और ये गैप अप ओपनिंग होने के बाद में पहली चीज जो चार्ट को देखते हुए नजर आ रही है, उस गैप अप को हम रिटेन नहीं, सस्टेन नहीं कर पाए और हम उसके नीचे भी फिसल गए हैं। पहला साइन वीकनेस का ये है। ऊपर की तरफ हमने रेजिस्टेंस फेस किया लगभग 11,560 के आसपास में, वहां से प्रॉफिट बुकिंग हुई। हाँ, 11,450 से हमने फिर से रिकवर करने की कोशिश की, लेकिन फिर दिन का हाई नहीं तोड़े। सो, इसे ऐसा समझ के चलिए कि जो गैप अप ओपनिंग हुई थी उसे हमने तोड़ दिया, लेकिन जो दिन का हाई था वो रिकवरी के टाइम हम नहीं तोड़ पाए। रिजल्ट क्या होगा? रिजल्ट डेफिनेटली यहाँ पे जो पॉइंट वाइज है 86 पॉइंट ठीक है, लेकिन जो चार्ट पे पैटर्न बनते हुए नजर आएंगे वो पैटर्न कुछ खास कॉन्फिडेंस देते हुए नजर नहीं आएंगे। सो डेली कैंडल देख लीजिए और कितना पॉइंट्स का आज मूव हुआ उसे भी यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। सो दोस्तों आज के दिन में Nifty ने जो हाई बनाया वो 11,578 का एंड लो बनाया 11,452 का, लगभग लगभग 125 पॉइंट्स का मूवमेंट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। कितना? 125 पॉइंट्स मूवमेंट यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। कैंडल कैसी बनी हुई है? गैप अप होने के बाद में उस गैप को हमने थोड़ा सा फिल करने की कोशिश भी की है। ऊपर की तरफ से प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रहा है। उसका एक रीजन ये है क्योंकि हम एक इंपॉर्टेंट लेवल्स के आसपास में पहुंचते हुए नजर आ रहे हैं 11,600 के आसपास में। हम गए नहीं 11,600, और जिस तरह का आज दिन भर के अंदर में ट्रेड देखने को मिला इससे एक चीज क्लियर हो रहा है कि अगर हम 11,500 के ऊपर, फिलहाल 500 पे ऊपर ही हमने क्लोजिंग दिया, 11,550 के ऊपर काम करना चालू करते हैं तो वहां से एक बार प्रॉफिट बुकिंग का प्रेशर आ सकता है। ये क्लियर दिख रहा है। ये जिस तरह से यहाँ पे जिस तरह से यहाँ पे टेल बनते हुए या इमोशंस बनते हुए नजर आ रहे हैं। स्मॉल बॉडी है, लॉन्ग टेल्स हैं, क्लियर कट इनडिसिसिवनेस बता रहा है। बायर्स और सेलर दोनों नहीं समझ में आ रहा था किस तरफ काम करना है। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पैटर्न बनते हुए नजर आ सकता है। अगर किसी भी रीजन की वजह से कल के दिन में हम जो क्लोजिंग है वो लोअर लेवल पे देते हैं, लोअर लेवल मेरा कहने का मतलब यहाँ के आसपास में अगर माफ करिए ओपनिंग अगर यहाँ पे आसपास में हम देते हैं तो ये एक बेरिश पैटर्न बनता हुआ नजर आएगा। अगर यहाँ पे हमने ओपनिंग ना देते हुए यहाँ पे ओपनिंग और बाद में लोअर क्लो, क्लोजिंग नहीं होती है या पॉजिटिव साइड में हम बात करें तो फिर ये जो कैंडल बनेगा ये कैंडल फिर इनडिसिसिव रहेगा, इस कैंडल का इतना इंपॉर्टेंस नहीं रहेगा। सो दो चीज एक्सपेक्ट करते हैं कल के दिन में।
डाउ जोन्स के बारे में बात करें तो डाउ जोन्स फिलहाल अच्छा काम कर रहा है और अगर इसी तरह से काम करते रहा तो एक्सपेक्ट करें कि कल के दिन में nifty की जो ओपनिंग होगी, nifty की ओपनिंग लगभग लगभग इन Levels के आस इन Levels के आसपास में हो सकती है। अगर इन Levels के आसपास में होती है, एक बार 11,400, 11,450 के रेंज में बाय किया जा सकता है और ऊपर की तरफ जब भी हम 11,550 से लेके या लेट्स से 570 से लेके 11,600 के आसपास में मिले तो यहाँ पे एक बार प्रॉफिट बुकिंग करने की सोची जा सकती है। शॉर्ट बनाना चाहिए, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं, मैं प्रॉफिट बुक करने की बात कर रहा हूं, लेकिन यहां पे इन लेवल पे बाय करना चाहिए। यस, इन लेवल पे बाय करना चाहिए। मार्केट का ट्रेंड इंटैक्ट है, टूटा नहीं है, V shape recovery clear cut देखने को nifty के अंदर मिल रही है। ये बात हो गया nifty के बारे में। देख लेते हैं Option Chain क्या इंडिकेट कर रहा है। क्या Option Chain के अंदर में भी कुछ ऐसे इंडिकेशन है कि कल के दिन में हम क्या साइडवेज मूवमेंट में हो सकते हैं या हम किसी तरह का gap up opening, gap down opening की बात कर सकते हैं। सो nifty क्लोजिंग कहाँ हुई? 11,500 के आसपास में। सो 11,500 हमारा एट द मनी होगा। Let's talk about 11,500। सो ये कुछ डेटा कल के। Okay, let's talk about 11,500। Open interest देखिए कितना है, एग्जैक्टली 11,503 पे हमने क्लोजिंग दी है। 28,662 कॉल में एंड 22,377 पुट में। इंपॉर्टेंट बात यह है कि पुट में जो सबसे ज्यादा एक्टिविटी हुई है यहीं पे हुई है, एट द मनी में राइटिंग की गई है 19,232 का। यानी एक मेजर चंक ट्रेडर्स ऐसा मान के चलता है कि कल के दिन में 11,500 के ऊपर ओपनिंग होगी, 11,520, 530 के आसपास में ओपनिंग होनी चाहिए कल के दिन में। ऐसे मान के चल रहे हैं कि इन्हें बफर मिलेगा 20-30 पॉइंट का। अगर ऐसा कुछ हुआ तो आपका 28,662 को क्या होगा, वो आ जाएंगे टेंशन में। अगर हम 11,550 के ऊपर काम करना चालू करते हैं, अगर वहां पे हम काम करना चालू करते हैं, सो फिर यहाँ पे जो जिन्होंने सेल किया रहेगा, जिन्होंने राइटिंग की है, ये टेंशन में आते हुए नजर आएंगे। और अगर हम सस्टेन कर गए थोड़ी देर तक तो यहाँ पे आपको अनवाइंडिंग कुछ इस तरह की नजर आएगी। और अगर ये अनवाइंडिंग नजर आई तो फ्रेंड्स 11,600, कुछ लोग ने क्वेश्चन पूछा था क्या 11,600 जा सकते हैं, यहाँ पे अनवाइंडिंग होना जरूरी है उसके लिए। अगर हुआ तो 11,600 नहीं, 11,650 भी जा सकते हैं उसके अंदर में। फिर हम हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट देख लेते हैं कहां पे बिल्ड होता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि जिस तरह से हम इस पोजीशंस को एनालाइज कर रहे हैं उसी तरीके से यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट तरह का पैटर्न बनता, pattern in the sense position बनता हुआ नजर आ रहा है। हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 42,138 का, सेकंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट नीचे है 12,000 पे है, थर्ड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 35,142, यानी 11,600 आपके लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। ये तोड़ता है तो 11,800 भी इसी वीक में पॉसिबल बनता है, लेकिन अगर ये टूटा तो कॉन्फिडेंटली टूटा, इसके ऊपर कल हमने क्लोजिंग दी तो 11,800 की तैयारी कर लीजिए अगर इसके ऊपर क्लोजिंग हुई तो। अगर क्लोजिंग नहीं होती तो फिर जाने दीजिए, साइडवेज मूवमेंट वापस हम जाएंगे 11,450, 11,550, 600 उसमें काम करेंगे।
जो इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे देखने को मिल रही है वो ये देखिए, 26,389, 10,068, 16,838, 19,469, 10,963, गजब का यहाँ पे पोजीशन बनाते हुए नजर आ रहे हैं। एंड 20,657 यहाँ पे राइटिंग, यानी 12,000 पे जाके राइटिंग की जा रही है। ये माना जा रहा है इस वीक में 12,000 नहीं टूटेगा। ये यहाँ पे पुट साइड में ये माना जा रहा है कि अब 19,000 जो fifteen sorry ten eleven thousand five hundred पे काम कर रहे हैं वो ये मान रहे हैं कि 11,500 नहीं टूटेगा। तो कहीं ना कहीं से आपको Option Chain के ऊपर में एक पॉजिटिव इंडिकेशन आ रहा है, पॉजिटिव देखना चाहिए ऑप्शन को। जो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट आपको देखने को मिलेगा वो 30,440 का मिल रहा है, 29,000 का मिल रहा है एंड 22,185 का आपको ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है। सबसे ज़्यादा एक्टिविटी 11,500 पे हुई है। सो येस, रेंज देख लीजिए, बहुत ही क्लियर है रेंज। अगर आपको जैसा चार्ट के ऊपर में हमने डिस्कस किया, अगर किसी भी रीज़न की वजह से चार्ट अगर हमें 11,400 के आसपास में मिलता है, लेट्स से 450 के रेंज में मिलता है, तो भी बाय करना चाहिए। जो रेंज है वो 11,400 से लेके 11,650, 11,700 के बीच की फिलहाल के टाइम पे दिख रही है। सो 11,400 से 11,700 की रेंज दिख रही है। बात कर लेते हैं bank Nifty की। देखिए nifty 50 ने जिस तरह से रिकवरी की, nifty 50 ने गैप अप तोड़ा, Bank Nifty ने भी गैप अप तोड़ा, लेकिन उसके बाद में Nifty में ठीक ठाक रिकवरी देखने को मिली जो Bank Nifty में देखने को नहीं मिल रही है। कल के दिन में हमने बोला था Nifty स्ट्रांग, Nifty वीक है, Bank Nifty स्ट्रांग है। आज के दिन में ऐसा कोई स्टेटमेंट यूज नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि डेफिनेटली Nifty के मुकाबले Bank Nifty ने थोड़ा कम परफॉर्म किया आज के दिन में, लेकिन न्यूज़ के चलते ये काम देखने को मिला हुआ है। एक्सपेक्टेड था आज के दिन में वर्डिक्ट मिल जाएगा, वर्डिक्ट नहीं मिला, लेकिन एक हफ्ते के फिर से टलते हुए वो चीज़ नजर आई है। तो डेफिनेटली थोड़ा सा वहां पे जो रिस्पॉन्स आया पब्लिक की तरफ से वो profit booking and after that normal sideways movement मैं इसे बोलूंगा, कुछ खास रिकवरी देखने को मिली नहीं है। कैंडल किस तरह का बनाया है, आप इसे डोजी बोल सकते हैं। ऑलमोस्ट ओपनिंग एंड थोड़ा ही कुछ पॉइंट का डिफरेंस है ओपनिंग एंड क्लोजिंग के अंदर में, लेकिन जो कैंडल बना हुआ है इस कैंडल के अंदर में प्रॉफिट बुकिंग दिख रहा है। क्लियर कट प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिलेगा इस कैंडल के अंदर में। लुक एट this, ये जो इमोशंस बने टोटल ऊपर से प्रॉफिट बुकिंग, यानी मॉर्निंग में हमने अच्छी रैली की थी और उसके बाद में ये यहाँ से जो खुश हो गए थे कि अब तो हम 22,700 के ऊपर हैं, 22,800 तोड़ेंगे, 23,000 जाएंगे, उनको ट्रैप करते हुए स्मार्ट मनी नीचे लेके आए और वो वहाँ पे ट्रैप होते हुए नजर आए। अब कल के दिन में क्या हो सकता है, कल कोई ट्रिगर है क्या हमारे पास में? नहीं, ट्रिगर तो नहीं है हमारे पास में, तो हम जो <coughs> माफ करिएगा, जो फॉरेन मीडिया है, जो फॉरेन मार्केट है, हम उसके ऊपर में ज़्यादा कल डिपेंड करने वाले हैं। डाउ जोन्स अच्छा काम कर रहा है तो एक्सपेक्ट कर लेते हैं कि eleven twenty two thousand three seventy पे क्लोजिंग दिया हमने, तो 22,400 प्लस पॉइंट के आसपास में शायद उसके ऊपर भी ओपनिंग हो सकती है। अगर ऊपर की तरफ मिल रहा है बिना कोई ट्रिगर, बिना कोई न्यूज़, अगर ऊपर की तरफ मिल रहा है तो एक बार सेल ऑन राइज यहाँ पे यूज़ किया जा सकता है।
कल ट्यूसडे का दिन है, कोई भारी मूवमेंट मिला है, फ्राइडे को ऑलरेडी भारी मूवमेंट मिला है एंड मंडे के दिन में भी बढ़िया मूवमेंट हमने कर लिया है। सो, अगर ये दोनों दिन को हम मिला के देखें, अगर खाली पॉइंट्स वाइज हम बात करें तो अच्छे खासे पॉइंट्स का हमें यहाँ पे देखने को मिला है। एक बड़ा कैंडल, बिग कैंडल बनता हुआ नजर आएगा, लेकिन क्लोजिंग वहां पे नहीं हुई है। सो डेफिनेटली कैंडल कुछ इस तरह का और इस दो दिन के अंदर में प्रॉफिट बुकिंग ही देखने को मिल रही है। कॉशियस भी हुआ है ऊपर की तरफ 22,800, 23,000 के आसपास में सेलिंग पोजीशन होनी चाहिए और नीचे की तरफ अगर आप मिलते हैं 22,200 के आसपास में तब बाइंग पोजीशन होनी चाहिए। 22,400 से लेके 22,600 टोटली स्कैल्पिंग करने के लिए ठीक है, लेकिन यहाँ पे किसी भी तरह का ट्रेंड नहीं है। ये साइडवेज मूवमेंट में फंसते हुए bank Nifty हो सकता है नजर आ जाए। Bank Nifty एक बार देख लेते हैं Option Chain पे किस तरह से काम करते हुए नजर आ रहा है। Option Chain में क्या इंडिकेशन मिल रहा है Bank Nifty की तरफ से। क्लोजिंग कहाँ हुई है? क्लोजिंग हुई है 22,300 पे, तो 370 पे, तो 22,400 will be और at the money. Let's talk about at the money first. 8,402 and 6,230, कुछ खास नहीं, पर 22,500 की पोजीशन देखिए, 17,521 एंड 14,535 का open interest. Highest open interest कहाँ है? यहाँ पे देखने को हमें मिल रहा है 35,000 का, कहाँ पे? 23,000 पे हमें मिल रहा है 35,157 का ओपन इंटरेस्ट एंड उसके बाद में यही हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है 24,000, 27,000, इस तरह के ओपन इंटरेस्ट देखने को हमें मिल रहे हैं। यानी एक्सपेक्टेड ये है और ये डेटा आप देख हमें देखने लायक है। ये डेटा ये सजेस्ट करते हैं, यहाँ तक ये डेटा ये सजेस्ट करते हैं कि यहाँ पे अच्छे खासे लॉन्ग्स बने हुए हैं, लेकिन अच्छे खासे जिन्होंने राइटिंग की है वो ये एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं कि मार्केट एटलीस्ट 22,600, 22,700 के ऊपर इस वीक में नहीं जाएगा। अब अगर हमने कल 200-300 पॉइंट का गैप अप ओपनिंग दे दिया तो ये भागना चालू कर देंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। और अगर ये भागेंगे तो 23,000 के ऊपर भी एक आप जा सकते हैं। बट ये राइटिंग अच्छी दिख रही है। रेजिस्टेंस 22,700, 22,800, 900, 23,000 हर जगह पे आपको क्लियर कट देखने को मिलेगा। यहाँ पे यहाँ पे सबसे ज़्यादा काम कहाँ हुआ है? 22,000 पे। आज के दिन में रिस्पेक्ट हुआ है, 22,000 नहीं टूटा है, एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 22,000 नहीं टूटेगा। सो रेंज बहुत ही क्लियर कट निकल के आ रही है। छोटे रेंज की बात करें, जिस तरह से Option Chain में काम होता हुआ नजर आ रहा है, छोटा रेंज आपको 22,000 से 22,700 की बात कर रहा है। थोड़े से बड़े रेंज की बात करें तो 22,000 से लेके 23,000 के रेंज की बात हो रही है। क्या होना चाहिए? लेवल ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया है इसके अंदर में। कुछ स्टॉक के बारे में बात कर लेते हैं। दो स्टॉक है जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। क्यों दो स्टॉक के बारे में डिस्कस करेंगे? ये दो स्टॉक आपको एक दो दिन के अंदर मूवमेंट दिखा सकते हैं। सो माइंड ट्री एक अच्छा स्टॉक है। माइंड ट्री के बारे में बात करें, बढ़िया स्टॉक है, बाई ऑन डिप्स वाला स्टॉक है, अच्छा ऊपर चल रहा है। यहाँ से लगभग लगभग 50-60 पॉइंट्स का और गेन देखने को मिल सकता है आपको। ये इसी वीक के अंदर में 50-60 पॉइंट ऐड करते हुए नजर आ सकता है। दो यहाँ पे आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है इन कैंडल्स पे, लेकिन हर डीप में इसे बाय किया जा रहा है। अगर ये थोड़ा और नीचे मिलता है चौबीस रुपये के आसपास में, थर्टीन ट्वेंटी फोर थर्टीन थर्टी के आसपास में मिलता है तो बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है, नहीं तो फिलहाल अभी भी ये ग्रीन कैंडल में है।
बेस्ट बाय तो thirteen thirty three thirty twenty four के रेंज में ही है। गोदरेज प्रॉपर्टी के बारे में बात कर लेते हैं। गोदरेज प्रॉपर्टी कुछ पैटर्न्स बनाते हुए नजर आ रहा है चार्ट के ऊपर में। So let me open Godrej property first and let me open the chart. Okay, so look at this, Godrej property कुछ पैटर्न बनाते हुए नजर आ रहा है। साइडवेज मूवमेंट हम क्लियर कट देख सकते हैं, एक रैली के बाद में साइडवेज मूवमेंट हुआ है। ये डिस्ट्रीब्यूशन एक्यूमुलेशन ये पता चलेगा आपको कब, ये पता चलने वाला है दो तीन दिन के अंदर में। सो ये जो ट्रायंगल है, ट्रायंगल ब्रेकआउट पे नजर रखिएगा। कल जब हम सैटरडे को लाइव थे तो सैटरडे लाइव के अंदर में हमने एक स्टॉक के बारे में डिस्कस किया था। आज वही स्टॉक मैंने मेरे Talegram चैनल पे भी शेयर किया हुआ था और उस स्टॉक ने अच्छा परफॉर्म भी किया आज के दिन में। मैं बात कर रहा हूँ अदानी की, अदानी मैं इंटरप्राइजेस की बात कर रहा हूँ। तो अच्छा वहाँ पे परफॉर्मेंस देखने को मिला है। यहाँ पे भी दो तीन दिन नज़र रखिए, यहाँ पे भी आपको एक ब्रेकआउट, आइदर साइड ब्रेकआउट और ब्रेकआउट आपको देखने को मिल सकता है। This is about Mindtree and Godrej property. Bank Nifty और Nifty के बारे में हमने डिस्कस कर लिया है। गाइस होप आपको वीडियो पसंद आ रहेगा। अगर वीडियो में कुछ पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा। अगर वीडियो में कुछ पसंद नहीं आया या कुछ फीडबैक देना है तो आप उसे कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। Thank you very much for subscribing us, thank you very much for being as a platinum member with us. Hope you are enjoying it and hope आने वाला वीक आपके लिए जोरदार हो। होप ये वीक ये महीने में आप जोरदार पैसा कमाएं। Good night.